कै उदर कि इसप्पट से जुड़ी हुई जो भी परिशानी जितनी परिशानी पेट से जुड़ी हुई चाहे उदर के अंतरगत कोई गांठ पड़ गई हो को त्यंदी में गांठ पड़ गई हो है महारा डॉक्तर बोल रहा है कि इसका उपरेशन करना पड़ेगा या पेट से जुड़ी जितनी आधिक आधिक जितनी भी बिमारियां हो जाते हैं भद्राक्ष जगा पर काम आता है केवल तीन दिन तक भद्राक्ष का जल भद्राक्ष जो है पानी में उसको डाल दिया जात कर भद्राक्ष का जल शंकर परना चड़ा कर केवल अशुक सुन्दरी वाली जो जगा होती है आपको पहले भी बढ़नन की अशुक सुन्दरी की जगा का कि जैसे यह शिवलिंग है यह जला धारी है और इसके सामने जो चरण है जहां से पानी नीचे गिरता है बाबा का उतरदिशा की और जाता है तो बीच में मोटी सी जो लाइन होती है वह अशुक सुन्दरी की जगा होती है बद्राक्ष का जो जल होता है वो शंकर पर ना चड़ा कर अशुक सुन्दरी वाली जगा पर चड़ा दिया जाए और उस जल को जहल कर लाया जाए और उस जल का पान अगर उदर में कितनी भी प्राम्लम चल रही हो उदर में जुड़ी होई कितनी भी परिशानी चल रही है मात्र तीन दिन भी अगर भद्राक्ष का पानी अशुक स पहले दिन से ही आराम मिलना प्रारम हो जाता भद्राच्छ के जल का इतना इस्टाइब